Hello students, welcome to IFAS. तो स्टूडेंट्स, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट लेकर आया हूँ। देखिए, torque सभी को लिखनी आती है, सभी बच्चों को आपको torque लिखनी आती है, बट जो चीज़ आपको कहीं मिलेगी नहीं, कोई नहीं बताएगा, वो मैं आज आपको एक बात बताता हूँ torque के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। देखो, आपने एक बात हमेशा नोटिस करी होगी कि हम torque हमेशा, ज़्यादातर लोग, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हमेशा बिना कुछ सोचे समझे सेंटर ऑफ मास के अबाउट torque ले लेते हो आप, राइट? और किसी पॉइंट के अबाउट आप torque नहीं लेते हो, लेते ले सकते हो, लेकिन लेते आप हमेशा ज्यादातर सेंटर ऑफ मास के अबाउट हो। क्यों लेते हो, उसका रीजन क्या है, उसका रीजन मैं आज आपको बताऊंगा, और आपको उसका रीजन समझ के आएगा कि हाँ, आज के बाद हमेशा सेंटर ऑफ मास के अबाउट ही torque लेनी है। ओके, सो देखिए, सपोज दैट भाई मेरे पास एक ब्लॉक है, ठीक है, ये मेरे पास एम मास का ब्लॉक है, ओके, और अब मैं इस पर एक फोर्स लगाना चाहता हूं। सपोज दैट मैं फोर्स लगा देता हूं इस पर एफ फोर्स। तो मुझे ये बताना है कि इस पर ये मैक्सिमम फोर्स कितनी लगाऊं मैं कि ये टॉपल ना हो। टॉपल मतलब ये रोटेट ना हो जाए, ऐसे घूम ना जाए ये ब्लॉक, ब्लॉक यहां से उठकर ऐसे घूम ना जाए। तो ब्लॉक टॉपल ना हो, मैक्सिमम फोर्स मेरी कितनी होनी चाहिए, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है, कि ब्लॉक टॉपल ना हो, मैक्सिमम फोर्स कितनी लगाई जा सकती है। तो अब आप क्या करोगे भाई, जब भी टॉपलिंग का केस आता है तो आप क्या करते हो वहां पर, देखो जब भी कोई चीज टॉपल होती है ना तो उसका नॉर्मल शिफ्ट हो जाता है। आपको हमेशा ऐसा लगता है कि नॉर्मल हमेशा सेंटर ऑफ मास पर ही रहता है बीच में से। आप हमेशा क्या करते हो कि ये सेंटर ऑफ मास है, यहां से ये नीचे एमजी लग रहा है और इसी पर नॉर्मल लग रही है। बिल्कुल सही बात है, मैं मानता हूं सही है, लेकिन जब यहां पर आप फोर्स लगाओगे तो नॉर्मल शिफ्ट होएगा, ठीक है। वो नॉर्मल यहां पर थोड़ा सा क्या होगा, जब यहां पर आप थोड़ी सी ज्यादा फोर्स लगाओगे नॉर्मल यहां पर, फिर और ज्यादा फोर्स लगाओगे नॉर्मल यहां पर, और ज्यादा फोर्स लगाओगे नॉर्मल यहां पर, और ज्यादा फोर्स लगाओगे नॉर्मल यहां पर आ जाएगा, बिल्कुल एंड पोजीशन पर, एंड इसके बेस पॉइंट के लास्ट पॉइंट पर। अगर आपने इससे ज्यादा फोर्स लगाई तो नॉर्मल इससे बाहर चला जाएगा बेस से और आपकी बॉडी टॉपल हो जाएगी। वो हो नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि हमारे केस में हमें यह देखना है कि मैक्सिमम फोर्स कितनी लगाया जाए कि बॉडी टॉपल ना हो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं मैक्सिमम फोर्स के लिए कि भाई मैं मान लेता हूं कि टॉपलिंग की लिमिट क्या है, मैक्सिमम लिमिट कहां तक, कहां तक फोर्स लगा सकता हूं भाई, आप बस यहीं तक फोर्स लगा सकते हो जब तक नॉर्मल यहां शिफ्ट हो जाए। तो एमजी तो आपका यहां लग रहा है, नॉर्मल आपका यहां लग रहा है, this is the maximum limit. अगर कभी भी नॉर्मल फोर्स, जो नॉर्मल फोर्स है आपकी, वो आपके बेस से बाहर हुई तो टॉपल कर जाएगी बॉडी। आपने ये चीज रियलाइज भी करी होगी, जब आप मेट्रो वगैरह में, ट्रेन वगैरह में, बस वगैरह में खड़े होते हो तो आप ऐसे पैर खोल के खड़े होते हो, जिससे क्या होता है आपका बेस एरिया बढ़ जाता है, और जब आप एकदम से बस चलती है या बस रुकती है तो आप ऐसे थोड़ा इधर होते हो या इधर होते हो, लेकिन आप ध्यान देना कि आप पैर इसलिए खोलते हो कि जिससे जो नॉर्मल पास हो रहा है आपकी बॉडी के बीच में से वो दोनों पैरों के बीच में रहे।
अगर आप पैर बंद करके ऐसे खड़े हो जाओगे तो नॉर अगर आप ऐसे होगे तो नॉर्मल आपका दोनों जो पैर है बेस उससे बाहर निकल जाएगा और दैट्स वाई आपका यहाँ पर आप टॉपल हो जाओगे, मतलब आप रोटेट हो जाओगे, गिर जाओगे, राइट। तो इस वजह से आप अपना बेस को बढ़ाना चाहते हो। अब देखो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर torque लिखूं इस पॉइंट के अबाउट, जो कि ये मेरा सेंटर ऑफ मास का पॉइंट है, तो देखो मैं बोल देता हूं कि दिस इज एच हाइट, जहां पर मैं ये फोर्स लगा रहा हूं, और ये बेस है हमारा बी। तो भाई देखो अगर मैं इस पॉइंट के अबाउट, सेंटर ऑफ मास के अबाउट यहां पर torque लिखता हूं तो होगा क्या, यहां पर सेंटर ऑफ मास के अबाउट torque लिखने में, तो भाई किस किस का torque आएगा, देखो इससे नॉर्मल का torque आएगा, नॉर्मल का torque कैसे आएगा, आर क्रॉस एफ ऐसे, और फोर्स का, इस एफ फोर्स का कैसे torque आएगा, आर क्रॉस एफ ऐसे। तो दोनों फोर्स, दोनों के दोनों torque एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, R cross F, R cross F. तो कितना आएगा, N into B by two is equal to, आप लिखोगे F into H by two, ऐसे लिखोगे भाई। ये टू से टू कट जाएगा, N equal to M G होगा, ये तो आपको पता ही है, M G B equal to F H. तो आपने बोला कि सर एफ होगी हमारी M G B by H, ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। अब एक दूसरा बच्चा है, दूसरा बच्चा क्या बोलता है, वो बोलता है सर मैं तो इस पॉइंट के अबाउट ना, इस पॉइंट के अबाउट लूंगा torque. देखो वो बच्चा क्या कर रहा है, इस पॉइंट के अबाउट torque ले रहा है, ना कि इस पॉइंट के अबाउट। तो जब वो बच्चा इस पॉइंट के अबाउट torque लेगा, इसको बोल देते हैं पी पॉइंट। तो ये torque अबाउट आपने पी लिखी है, और इसको बोल देते हैं ओ पॉइंट। एक बच्चा torque लिखना चाहता है अबाउट ओ, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, समझना इस बात को ध्यान से। torque अबाउट ओ लिखेगा तो वो क्या करेगा भाई, नॉर्मल की torque तो जीरो हो गई क्योंकि नॉर्मल फोर्स तो उसी पॉइंट से पास हो रही है, R cross F zero, R zero है। वो लिखेगा M G into B by two. देखो यहां पर कौन कौन सी फोर्स लग रही है, एक एम जी ये वाली नीचे, इस पॉइंट के अबाउट इसका torque ऐसे आएगा आर क्रॉस एफ, और एक ये फोर्स लग रही है ऐसे आर क्रॉस एफ, इसका torque ऐसे आएगा। तो दोनों torque एक दूसरे को बैलेंस करेंगे तभी बॉडी टॉपल नहीं होगी। तो हम लिख देते हैं M G into B by two equal to F into H. अब यहां से फोर्स कितनी आ रही है, M G B by two H. अब देखो दोनों के आंसर अलग आ रहे हैं, कौन सही है भाई, यहां पर M G B by H आ रहा है, इधर M G B by two H आ रहा है, कौन सही है इसमें से? इनमें से ये वाला आदमी सही है जिसने सेंटर ऑफ मास के अबाउट torque ली है। क्यों, ये क्यों गलत है सर? देखो जब बॉडी पर फोर्स लगा रहे हो तो body is an accelerating frame, ये बॉडी क्या एक्सेलरेटिंग फ्रेम है, नॉन इनर्शियल फ्रेम है। नॉन इनर्शियल फ्रेम में सूडो फोर्स भी आती है, याद हो तो आपको, नॉन इनर्शियल फ्रेम में सूडो फोर्स भी लगाते हैं हम। अब यहां पर सूडो फोर्स की torque आप भूल गए, आपने क्या काम करा, ओ पॉइंट के अबाउट torque तो ले ली, एम जी और एफ की, ठीक है, एन की जीरो हो गई, लेकिन एक सूडो फोर्स भी लगेगी। सूडो फोर्स कितनी लगती है, सूडो फोर्स कितनी लगती है, अब दोबारा मैं इस डायग्राम को बना देता हूं। ये देखो, ये रहा एम मास, इस पॉइंट के अबाउट, ओ पॉइंट के अबाउट ले रहे थे आप torque, ये एफ हो गया, ठीक है, और यहां से ये एम जी नीचे लग रहा है and this is the normal force, ठीक है, ये रही ओ पॉइंट के अबाउट torque ले रहे हो आप। अब देखो यहां पर आप सूडो फोर्स की torque भूल गए। सूडो फोर्स क्या होती है? Minus of mass of object into acceleration of observer. Acceleration यहां पर ऑब्जर्वर का, ये बॉक्स ही है, बॉक्स पर ही बैठकर देख रहे हैं, तो एक्सेलरेशन इसका ए हो रहा है, A equal to F by M और मास ऑफ ऑब्जेक्ट एम। तो एक्चुअली में यहां पर देखो मैं बता देता हूं, माइन सूडो फोर्स कितनी होती है आपकी, minus mass of object into acceleration of observer. Observer इसके ऊपर ही खड़ा है भाई, अब यहां पर, यहां से, यहां पर से ले रहे हो ना torque, तो ये एक्सेलरेटिंग फ्रेम है, तो एक्सेलरेशन इसका कितना हो रहा है ए, और ये मास ऑफ ऑब्जेक्ट इतना, तो कितना आ गया mass minus mass of object M है और acceleration of observer F by M है, तो ये हो गया माइनस एफ। इसका मतलब माइनस एफ फोर्स लगेगी, माइनस मतलब डायरेक्शन शो कर रहा है, तो सेंटर ऑफ मास पर आपने ये सूडो फोर्स लगा दिया है। This is pseudo force. अब आप torque लिखो ओ पॉइंट के अबाउट। जब आप torque लिखोगे अबाउट ओ पॉइंट तब क्या होगा, अब आप लिखोगे देखो एम जी इंटू ये कितना था भाई आपका बी था और ये कितना था आपका एच था, तो आप लिखोगे M G into B by two. देखो कौन कौन सी torque किस तरफ आ रही है, एम जी की torque कैसे आ रही है, इस एफ की torque कैसे आ रही है, ऐसे इसी तरफ आ रही है, और इस एफ की torque ऊपर वाले की इस तरफ आ रही है अंदर की तरफ। तो M G into B by two, M G into B by two, ये एच है ना, ये एच है आपका, M G into B by two plus इसकी भी इसी डायरेक्शन में torque R cross F, R cross F plus F into H by two is equal to, ये फोर्स इस तरफ लग रही है इस तरफ, इसकी torque कैसे आर क्रॉस एफ ऐसे, तो एफ इंटू एच, तो ये कितना हो गया M G B by two equal to F H by two, ये टू से टू कैंसिल हो गया, फोर्स कितना आ गया M G B by H. अब आप देखो यहां पर दोनों के दोनों सही में आ गए नहीं आ गए, M G B by H, M G B by H. तो इस वजह से हम torque हमेशा प्रीफर करते हैं सेंटर ऑफ मास के अबाउट लिखने के लिए, क्योंकि देखो इसमें आपको सूडो फोर्स की torque का नहीं ध्यान रखना, ठीक है, मैं मानता हूं कि बॉडी आपकी एक्सेलरेटिंग है, नॉन इनर्शियल फ्रेम है, लेकिन आप torque इसी के अबाउट ले रहे हो, तो जब सूडो फोर्स आएगी ना तो सूडो फोर्स का torque अपने आप ही जीरो हो जाएगा, उसको लिखने की जरूरत ही नहीं, उस पर ध्यान देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो हम कहीं सूडो फोर्स का torque लिखना भूल ना जाएं, इस वजह से हम प्रीफर करते हैं हमेशा कि सेंटर ऑफ मास के अबाउट torque ली जाए। लिख सकते हो, मैंने देखो ओ पॉइंट पर भी लिख के देखा, लेकिन मैं यहां पर क्या हुआ भूल गया था सूडो फोर्स की torque लिखना, लेकिन सही कब हुआ जब सूडो फोर्स की torque लिखी। तो अगर आपको याद रह, याद रहता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्यों इस चक्कर में पड़ना है भाई, भूल भी सकते हो एग्जाम टाइम में। तो हमेशा torque प्रीफर करता है कि सेंटर ऑफ मास के अबाउट लिखी जाए, सही है।
तो ये था आज का torque का कंसेप्ट। अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, सभी बच्चे शेयर करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इस चीज को मैंने अच्छी तरह से आपको समझाने की कोशिश करी है कि क्यों हम ऐसे torque में सेंटर ऑफ मास के अबाउट हमेशा लिखना प्रीफर करते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, happy learning, good bye.